तो यहाँ पे मैंने तीन तरह का जो दाल है, बीन्स है, वो मैंने लिया हुआ है। तो यहाँ पे हरा मूंग की दाल है, जिसे मैंने भिगो के रखा हुआ था और उसी के साथ लाल चना और यहाँ पे सोया के बीन्स है। तो इन तीनों को मैंने पानी में भिगो के ओवरनाइट के लिए रख दिया था और ये अच्छी तरीके से फूल चुका है और बस इसका पानी हम छान लेंगे और छान के इसे एक कपड़े में बांध के इसे रख देंगे। तो इसका पानी हम पहले छान लेते हैं। तो इस तरह से पानी छानने के बाद मैंने यहाँ पे कॉटन का कपड़ा लिया है। तो कपड़े में लाल चने को डाल, इसी तरह से आप तीनों को ही कपड़े में बांध के इसे टांग के रख दें। तो इस तरह से मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से इसे फोल्ड कर दें और इसे बीच बीच में जब भी थोड़ा सा पानी इसका सूख जाए तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी छिड़क देंगे और छिड़क के इसे ओवरनाइट के लिए रख देंगे। तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छा इसमें से स्प्राउट निकल आएगा। तो इन दोनों को भी इसी तरह से कपड़े में टांग के रख लेते हैं। तो ये जैसे मेरा कि स्प्राउट निकल चुका है तो हरे मूंग की जो दाल थी तो उसे बाउल में ऐड करेंगे। आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी तरीके से निकला हुआ है और जो बीन्स है सोया के उसमें भी निकले हैं बट थोड़ा छोटा है तो इसे भी ऐड कर देते हैं। और उसी के साथ इसमें डालेंगे ये लाल चना। आप देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से स्प्राउट निकला हुआ है तो इसे भी डाल देते हैं और इसमें डालेंगे कटा हुआ खीरा और कटा हुआ प्याज भी डाल देते हैं। और साथ ही साथ इसमें डालेंगे तीखेपन के लिए हरी मिर्च का इस्तेमाल करेंगे, लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर और आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं, गाजर को बारीक कट कर लें और उसे इसमें ऐड कर दें। तो इसके बाद इसमें डालेंगे नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और उसी के साथ इसमें जाएगा पनीर। तो पनीर डालने से क्या है कि पूरा जो आपका ये जो डाइट रेसिपी है वो आपकी पूरा जो है स्वाद आपका चेंज हो जाएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। उसी के साथ इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, इससे भी बहुत अच्छा जो फ्लेवर है वो आता है। और इसी के साथ इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर। ये पाउडर डालने से आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप एक डाइट रेसिपी फॉलो कर रहे हैं। और इसमें डालेंगे नींबू का रस, जो कि थोड़ा सा खट्टापन देगा। और नींबू का रस तो शरीर के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो इस तरह से मैंने एक चाट बनाया है जो कि आपको पूरा मतलब डाइट फॉलो करते हुए ये आपका चाट जो है बहुत ही टेस्टी है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और इस चाट को अगर आप खाते हैं तो आपका स्किन जो है वो और भी ग्लोइंग हो जाएगी। वेट तो आपका कम होगा ही होगा, बट स्किन में भी बहुत ही अच्छा आपका फ़र्क दिखेगा। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। और आप इसे डेली ब्रेकफास्ट या फिर आप चेंज करके भी इसे ब्रेकफास्ट के तौर पे ले सकते हैं।
आप चाहें तो इसे लंच में भी ले सकते हैं। ये बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है और ये पूरा का पूरा न्यूट्रिशियस से भरा हुआ है। ये जो रेसिपी है, आपकी weight loss तो करेगी ही करेगी, बट बहुत ही एनर्जी आपको प्रोवाइड भी करेगी। बहुत ही खूबसूरत और कलरफुल चाट हमारी बन के रेडी हो गई है और ये चाट, और आप तो देख ही रहे हैं कि इस रेसिपी को बनाना कितना ही आसान है। तो चलिए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये मेरा जो कलरफुल चाट है, देखने में तो बहुत ही अमेजिंग है और खाने में इतना ही लाजवाब, जो कि आपका weight loss के साथ स्किन भी क्लियर कर देगी और आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये weight loss की रेसिपी है, जो कि बहुत ही टेस्टी है। तो इस रेसिपी को आप डेली मॉर्निंग या फिर आप इसे लंच में भी खा सकते हैं। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और इसी तरह से मैं और भी डाइट रेसिपी आपके लिए लाती रहूँगी। और कमेंट करना ना भूलें कि मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें।